गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आपका अपना YouTube channel Subhash math lesson में आप सबों का स्वागत है। तो आज हम लोग basic quadrilaterals and their properties, that means उसका गुण क्या है ये जानेंगे। तो चलते हैं, हम लोग ज़्यादा टाइम बर्बाद ना किए हुए हम लोग अपना टॉपिक पे आते हैं। तो quadrilaterals, quadrilaterals होता क्या है? तो quadrilaterals एक पॉलीगॉन है। quadrilaterals क्या है? एक पॉलीगॉन है। quadrilaterals ये क्या है? ये एक पॉलीगॉन है। quadrilaterals एक क्या है? पॉलीगॉन है। कैसा पॉलीगॉन है? तो जिसके पास फोर साइड होता है। कितना साइड होता है? Four side. एक ऐसा क्वाड, एक ऐसा पॉलीगॉन जिसके पास फोर साइड्स हो उसको हम लोग quadrilaterals बोलते हैं। इसका फिगर कैसा होता है, दिखने में कैसा होता है? तो कुछ इस प्रकार से होता है। ये है, ये है quadrilaterals. ऐसा हो सकता है, इस तरह से भी हो सकता है ऐसा, या फिर ऐसा भी हो सकता है। ये है आप लोगों का quadrilaterals है। quadrilaterals का मतलब देखिए इसमें नाम में ही है क्वाड, है ना, क्वाड्री। देखिए क्वाड, क्वाड का मतलब होता है फोर, और ये जो लेटरल जो लिखा हुआ है यहाँ पे, लेटरल जो लिखा हुआ है इसका मतलब क्या होता है? साइड। क्या होता है? साइड। तो फोर साइड वाला, फोर साइड वाला ही होता है क्या? quadrilateral. इसका नाम ही छुपा हुआ है मीनिंग, है ना। क्वाड मतलब फोर और लेटरल मतलब साइड, मतलब कि फोर साइड वाला। तो इसमें देखिए साइड यहाँ पे यदि मान लीजिए इसका नाम दे देंगे हम लोग ए बी सी डी। तो यहाँ पे कौन कौन सा साइड होगा? तो साइड का बात किया जाएगा साइड का, तो वो साइड कौन कौन सा होगा? तो साइड यहाँ पे हो जाएगा, पहला जो साइड है क्या है? साइड ए डी, एक ए डी साइड है। दूसरा कौन है? डी सी, डी सी, फिर नेक्स्ट कौन है? सी बी, सी बी, और नेक्स्ट कौन है? नेक्स्ट आप देखेंगे यहाँ पे क्या है? ए बी, ए बी। तो ये हम लोग का साइड है। अब इसमें एंगल्स होते हैं, तो कितना एंगल्स होता है? तो एंगल्स भी फोर होता है। यदि आप एंगल्स का बात करोगे, एंगल्स का, एंगल्स किसको बोलते हैं? तो जहाँ पे दो रे, दो लाइन सेगमेंट मिलता है। देखिए एक ये लाइन, ये एक लाइन सेगमेंट ये हो गया, एक ये हो गया, ये दोनों यहाँ पे मिला तो इसको हम एंगल बोलते हैं। ये और ये यहाँ पे मिला तो इसको एक एंगल बोलते हैं। तो एंगल भी फोर होता है। तो एंगल या कौन सा होगा? एंगल, एक एंगल का नाम देंगे तो डी ए बी, या तो डायरेक्टली आप ए लिख सकते हो। एंगल बी है, एंगल सी है एंड एंगल डी है, ये एंगल फोर है। वर्टेक्स का भी बात करेंगे हम लोग, वर्टेक्स का, तो वर्टेक्स भी इसमें कितना होता है? वर्टेक्स भी इसमें फोर होता है। वर्टेक्स क्या होता है? जहाँ पे दो साइड मिल रहा है। देखिए ये साइड, ये रे और ये रे इस पॉइंट पे मिला तो इस पॉइंट को वर्टेक्स बोलेंगे। तो यहाँ पे वर्टेक्स कौन है? सी एक वर्टेक्स है, एक बी वर्टेक्स है, एक ए वर्टेक्स है और एक कौन सा वर्टेक्स है? डी वर्टेक्स है। तो वर्टेक्स भी कितना है? फोर है।
अब इसमें, इसमें डायगोनल भी होता है। डायगोनल किसको बोलते हैं, तो देखिए यदि मान लो ये इसको ऐसे मिला दिया जाए और ये इसको मिलाएंगे तो ये डायगोनल्स होता है, ठीक है। तो डायगोनल्स क्या आता है, अपोजिट वर्टेक्स को मिलाता है। अपोजिट वर्टेक्स को मिलाने वाला लाइन को हम लोग डायगोनल बोलते हैं। तो डायगोनल के बाद क्या जाएगा, डायगोनल। तो डायगोनल्स यहाँ पे, यहाँ पर नाम आदि देंगे इसका, यहीं पर ही मिलाएंगे इस तरह से। देखिए ये ए सी और ये बी डी, ये दो डायगोनल्स हो गया। तो डायगोनल्स कौन होगा, यहाँ पे एक होगा ए सी होगा और दूसरा कौन होगा, बी डी। तो डायगोनल्स भी हम लोग के पास यहाँ पे डायगोनल्स भी होता है और डायगोनल्स क्या आता है, जो अपोजिट वर्टेक्स को मिलाता है। मतलब कि देखिए ये इसका अपोजिट में कौन है, ये है, हाँ ना, और ये ए सी ए के अपोजिट में कौन है, सी है। जैसे कि मेरे अपोजिट में क्या है, आप लोग हैं, और आपके अपोजिट में क्या हम हैं, हाँ। तो ये हुआ, देखिए ए सी अपोजिट में है और यहाँ बी डी अपोजिट में है, तो अपोजिट वर्टेक्स को मिलाने वाला लाइन को हम लोग क्या बोलते हैं, डायगोनल्स बोलते हैं। और डायगोनल्स quadrilateral में डायगोनल्स कितने होते हैं, फोर होते हैं, सॉरी टू होते हैं। डायगोनल्स कितने होते हैं, टू होते हैं। अब इसमें कुछ कुछ और बेसिक चीज़ है उसको हम लोग समझते हैं। जैसे कि जैसे कि यहाँ देखिए, यदि मान लीजिए ये एक आपका एक quadrilateral है, इसका नाम ए बी सी डी। तो यहाँ पे और भी क्या क्या ध्यान रखना, एक होता है एडजेसेंट, मतलब कि जो सटा हुआ होता है उसको एडजेसेंट बोलते हैं। Adjacent, adjacent side, adjacent side क्या होता है, तो एडजेसेंट साइड के बाद क्या जाएगा, तो देखिए दो ऐसा साइड जिसका एक कॉमन वर्टेक्स हो, कॉमन पॉइंट हो। तो यहाँ पे बताइए, यहाँ देखेंगे यदि यहाँ पे यदि हम ए बी का बात करेंगे, ए बी एक साइड है और बी सी भी एक साइड है, तो इसका कॉमन वर्टेक्स होगा ना बी। हाँ, तो यहाँ पे एडजेसेंट साइड का बात किया जाएगा तो यहाँ कौन कौन होगा, ए बी होगा पहला, A B and A B के साथ कौन सटा हुआ है, तो ए बी के साथ देखिए बी के साथ कौन है, बी सी, तो A B and B C एक हुआ पहला। दूसरा यहाँ पे ये बोल सकते हैं बी सी, ये देखिए B C and C D, यहाँ क्या होगा सी डी। यहाँ ध्यान रखना है एडजेसेंट साइड का बात किया जाएगा तो एक साइड that means जो quadrilateral में फोर साइड होता है तो कोई भी दो साइड एडजेसेंट साइड कब होगा, जब उसका एक कॉमन वर्टेक्स होगा। यहाँ देखिए यहाँ ए बी में बी है और यहाँ बी सी में बी है, तो यहाँ बी भी कॉमन हो गया, मतलब कि क्या हो गया, एडजेसेंट साइड हो गया। यहाँ भी देखिए यहाँ पे बी सी में सी है और सी डी में भी सी है, तो यहाँ फिर से कॉमन हो गया, तो ये भी क्या हो गया, एडजेसेंट साइड हो गया। और उसके बाद क्या होगा, इसके बाद देखिए इसके बाद यहाँ पे हम बोलेंगे ऐसा, यहाँ देखिए C D, C D and D A, C D and D A. देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए, यहाँ सी डी, सी डी में डी से एंड कर रहा है और डी ए में डी से चालू हो रहा है, तो मतलब यहाँ फिर से कॉमन हो गया डी डी, मतलब कि ये भी क्या हो गया, एडजेसेंट साइड हो गया। एक और होगा, एक और कौन होगा, फोर में क्या आएगा, तो फोर में होगा D A and A B. तो देखिए यहाँ भी ध्यान दीजिए, यहाँ डी ए लास्ट में ए है, यहाँ ए बी लास्ट में शुरू में ए है, तो यहाँ फिर से कॉमन मिला, मतलब कि ये भी क्या है, एडजेसेंट साइड है।
एडजेसेंट साइड मतलब कि संगत, संगत भुजा, जो स-, सटा हुआ भुजा, ठीक है ना, जो पास पास वाला भुजा है उसको बोलते हैं एडजेसेंट साइड। जो ए-, एक दूसरे से जो मिला हुआ है, सटा हुआ है, जुड़ा हुआ है, उसको बोलते हैं एडजेसेंट साइड। एक होता है अपोजिट साइड्स। क्या होता है? Opposite side. अपोजिट साइड क्या होगा? यदि अपोजिट साइड्स का बात करेंगे, अपोजिट्स, अपोजिट साइड्स, तो अपोजिट साइड्स वैसे साइड्स को बोलते हैं जिसका एक कॉमन वर्टेक्स ना हो। मतलब कि बोलने का मतलब क्या हुआ, एक ऐसा साइड जैसे कि ये दोनों साइड हैं, तो इस साइड में ए बी है इसका पॉइंट और ये साइड में बी सी पॉइंट है, तो क्या कोई दोनों में से कोई कॉमन हुआ? नहीं हुआ, तो उसको बोलते हैं अपोजिट साइड। तो अपोजिट साइड दो पेयर बनेगा, पहला कौन होगा? तो पहला होगा ए बी, ए बी के साथ कौन आएगा? तो सी डी आएगा, ए बी के साथ सी डी आएगा। देखिए यहाँ ए बी है तो यहाँ पे सी डी है, एक हो गया। दूसरा कौन होगा? यहाँ लिखेंगे ए डी लिखेंगे, ए डी, तो यहाँ पे क्या आएगा? बी सी आएगा, ऐसा आएगा। तो दो पेयर एक quadrilateral में two pair of opposite sides होता है। एक quadrilateral में four pair of four pair adjacent side होता है, फोर पेयर एडजेसेंट साइड होता है एक quadrilateral में, और टू पेयर अपोजिट साइड होता है एक quadrilateral में। तो ये हुआ साइड का कहानी। अब इसमें एंगल, एंगल का बात करेंगे तो यहाँ पे ध्यान देंगे एंगल्स का भी चर्चा रहेगा, एंगल्स का, ठीक है। तो एंगल्स में भी आप बोल सकते हो कुछ अपोजिट एंगल्स होते हैं और कुछ एडजेसेंट एंगल होते हैं, ठीक है। एंगल्स में अपोजिट एंगल्स और एडजेसेंट एंगल। देखिए अपोजिट का बात किया जाएगा, अपोजिट एंगल्स, अपोजिट में कौन कौन है तो ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे अपोजिट मतलब कि देखिए ये एंगल बी जो है ना, ये एंगल, ये एंगल यहाँ पे जो लिखा हुआ है, ये जो है एंगल बी, ये बी डी एक दूसरे का अपोजिट में है, ठीक है। तो यहाँ पे एंगल बी जो होगा वो किसके साथ, डी के साथ अपोजिट में है। एक पेयर और होगा यहाँ पे, एक पेयर, दूसरा पेयर क्या होगा, तो एंगल ए जो होगा, एंगल ए वो सी के साथ क्या है, अपोजिट में है। तो ये हुआ हम लोग का अपोजिट एंगल। अब एडजेसेंट, ये अपोजिट एंगल हुआ। यदि सटा हुआ एंगल का बात किया जाएगा एडजेसेंट एंगल का, तो कौन होगा, एडजेसेंट। एडजेसेंट एंगल्स का बात किया जाएगा तो यहाँ कौन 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 सा होगा देखते हैं। एडजेसेंट एंगल में दो एंगल्स जिसका एक आर्म कॉमन हो। हम लोग जानते हैं एक एंगल जो बनता है दो आर्म से बनता है, ठीक है, दो आर्म से बनता है। मतलब कि ये एंगल जो बना हुआ है, ये एंगल जो बना हुआ है, यहाँ पे एक आर्म ए बी है और दूसरा आर्म कौन है, बी सी है, ठीक है। तो ये दो आर्म से मिलकर एक एंगल बनता है। तो दो एंगल का आप चूज कीजिए जिसका एक कॉमन आर्म होगा। तब ध्यान दीजिएगा, यहाँ एंगल ए है और यहाँ एंगल बी को लेंगे तो इसमें देखिए यहाँ पे एंगल ए जो बना हुआ है ए डी और दूसरा क्या है ए बी, और बी जो बना हुआ है क्या है A B and B C. इसका मतलब ये हुआ कि एक पेयर यहाँ हम लोग कैसा मिलेगा, डी ए बी, तो इसके साथ पेयर जो बनेगा वो क्या बनेगा, ए बी सी। तो देखिए यहाँ भी ए बी है और यहाँ भी ए बी है, तो एक पेयर ऑफ ये हुआ one pair of adjacent angle.
एडजेसेंट एंगल का एक पेयर हो गया, ये एक जोड़ा, ठीक है। और क्या हो सकता है, तो देखिए ध्यान देंगे, हमारा अबर, अबर जो होगा एंगल ए बी सी, इसके साथ कौन पेयर बनाएगा, तो एंगल बी सी डी। देखिए यहाँ ध्यान दीजिए, यहाँ भी बी सी है, यहाँ भी आप देखिए ध्यान दीजिए, इसमें बी सी यहाँ भी है, बी सी यहाँ भी है। एडजेसेंट एंगल का खासियत यही है कि उसमें एक कॉमन आर्म होना चाहिए, है ना। एक कॉमन आर्म मतलब कि दोनों आर्म मतलब क्या, भुजा, एक कॉमन, हम एक कॉमन भुजा होना चाहिए, तो वो कहलाता है क्या, एडजेसेंट एंगल कहलाता है। अब इसमें और क्या होगा, एक होगा ऐसा एंगल, एंगल हम बोलेंगे बी सी डी। देखिए बी सी डी, ये एंगल, ये एंगल किसके साथ आएगा, तो एंगल आएगा सी डी ए के साथ। क्या होगा यहाँ पे, सी डी ए के साथ। तो यहाँ भी देखिए, यहाँ भी आपका, यहाँ भी डी सी है और यहाँ भी डी सी है। एक पेयर और होगा, कौन सा पेयर होगा, तो एंगल ये और एंगल ये, तो इसका नाम क्या होगा, तो एंगल सी डी ए, और इसके साथ क्या आएगा, डी ए बी, ये होगा। तो हम एडजेसेंट एंगल क्या होता है, एडजेसेंट एंगल वैसे एंगल को बोलते हैं जिसमें दो एंगल रहेगा एक साथ, दो एंगल का पेयर, मतलब या तो ऐसा बोलो दो एंगल या फिर बोलो pair of angles. Pair of angles को एडजेसेंट एंगल बोलेंगे कब, जब उसमें एक कॉमन आर्म होगा। और अपोजिट एंगल किसको बोलेंगे, एक पेयर ऑफ एंगल्स जिसमें नो कॉमन आर्म, एक भी कॉमन आर्म ना हो, तो होगा वो क्या होगा, अपोजिट एंगल होगा। तो मुझे लगता है कि adjacent side, opposite sides, adjacent angle, opposite angle आपको समझ में आया। एक और यहाँ पे पॉइंट है क्या, हम लोग हम लोग यहाँ पे पूछता है डायगोनल्स। तो डायगोनल्स क्या होता है, तो डायगोनल्स, डायगोनल्स, डायगोनल्स किसको बोलते हैं, तो एक ऐसा लाइन, एक ऐसा लाइन या तो बोलो एक ऐसा लाइन सेगमेंट जो क्या करता है, अपोजिट वर्टेक्स को ज्वाइन करता है, मिलाता है। देखते हैं कौन सा ऐसा लाइन होगा जो अपोजिट वर्टेक्स को मिलाएगा। देखिए ये एक ऐसा लाइन होगा यहाँ पे, देखिए ये अपोजिट वर्टेक्स को मिला रहा है, तो ये एक डायगोनल है। ये क्या है, डायगोनल। एक ऐसा लाइन जो कि अपोजिट वर्टेक्स को मिलाएगा, देखो ये मिलाएगा, तो ये क्या है, डायगोनल है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, डायगोनल्स बोलते हैं। ये भी क्या है, डायगोनल्स है। तो डायगोनल्स क्या होता है, जो अपोजिट वर्टेक्स को मिलाता है। तो ये था हम लोग का Basic quadrilaterals. अब हम लोग देखेंगे इसमें इसका प्रॉपर्टीज़ क्या क्या है, ठीक है। तो बताइए आप लोग का ये क्लास कैसा लगा, आप कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के पास शेयर भी कीजिए, ठीक है। आपका दिन शुभ हो।